अब Farrukhabad, जिसका नाम कभी पांचाल देश हुआ करता था, कभी स्वर्गद्वारी जिसका नाम हुआ करता था, ध्रुपद नगरी के नाम से जाना गया। आप सोच के देखिए, वो एक ऐसा शहर जो एंशियंट है। एंशियंट जब हम कहते हैं तो वो समय है जब कब से शुरू हुआ ये भी पता नहीं है। जैसे आप काशी को कह सकते हैं। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि काशी Farrukhabad के बाद डेवलप हुई, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूंगा दोनों समकालीन हैं। क्यों? क्योंकि एंशियंट काल में जो आदि शंकर हैं वो कैलाश पर विराजमान हैं, वहीं से सृष्टि का निर्माण माना जाता है। और पूरे देश का जो सबसे पुराना मार्ग है कैलाश जाने का, क्योंकि जाओगे तो आराध्य के पास, वो किसी समय पर Farrukhabad से जाता था, पांचाल से जाता था। ग्वालियर लिपुलेख, उज्जैन से लिपुलेख और लिपुलेख से कैलाश, ये मार्ग था जो सबसे पुराना संसार का मार्ग हम मानते हैं वो रहा होगा। Farrukhabad में कभी पांचाल में संगम हुआ करता था गंगा राम गंगा का, अभी पानी कम होने की वजह से थोड़ा आगे चला गया। गंगा राम गंगा के संगम में इसका मतलब है उसका पाट बड़ा रहा होगा गंगा जी का, तो वहाँ लोग स्नान करने के बाद गंगा जी पार करके जब हम पांचाल, आज उस महाभारत काल का उत्तरी पंचाल, वो जंगल रहे होंगे, वहाँ से यात्रा शुरू करते हुए लोग जाते थे। तो आप सोचिए कि गंगा स्नान कहाँ करना, पांचाल में, काम्पिल्य में, आज के Farrukhabad में, और वहां से यात्रा शुरू करनी है।
आज के Farrukhabad.
और हमारे देश में जो रिप्रेजेंटेशन प्रदेश में हुआ उसने उस मार्ग को नेशनल हाईवे तक रिकॉग्नाइज नहीं करके रखा था। जो संसार का सबसे पुराना मार्ग हो उसको नेशनल हाईवे भी डिक्लेयर ना किया गया हो। आज की सरकार ने उसको नेशनल हाईवे डिक्लेयर किया है और नेशनल हाईवे नंबर 92 उसको कहा गया है। अब उस पर कुछ सैंक्शन हुआ है, हम लोगों ने बहुत प्रयास किया इस विषय पर कि भैया Farrukhabad या पांचाल जो एंशिएंट नगरी है उसमें यात्रा तो शुरू हो, मेन मार्ग तो उसका रिकॉग्नाइज्ड हो। आज की सरकार ने उसको रिकॉग्नाइज किया, लेकिन क्या ये 1947 में नहीं होना चाहिए था? और ऐसा नहीं है कि ये बहुत लंबे समय से उपेक्षित हो। सत्रह सौ तेरह, 1713, जब बंगशों ने, बंगश भाई लुटेरे भाई हुआ करते थे, उन्होंने लूट करके इस राज्य को हड़पा था।
वहां से उन्होंने एक स्थान का नाम रखा मोहम्मदाबाद, मोहम्मद शाह बंगश ने अपने नाम से। फारूक शेर यहाँ मुगल बादशाह बन चुका था। उसने पूछा भाई ये ये लुटेरा कैसे हो गया मोहम्मद? तो उसने क्या किया कि पांचाल का नाम बदलकर Farrukhabad रख दिया, फारूक शेर के नाम से, और वहां से इसकी यात्रा Farrukhabad की शुरू हुई। उससे पहले ये अपराकाशी कही जाती थी।
ये कितने समय पहले की बात लगभग आप कर?
ये 300 वर्ष, ये तीन जितनी कुदशा इसकी हुई है ये 300 वर्षों की कुदशा है।
तीन सौ वर्ष।
और बंगश कहां से आए? पश्तून थे। पश्तून आए, लुटेरे तो होते ही थे, इधर आए लूटने लाटने और देखा कि ये तो स्थान एक सात्विक स्थान है और तीर्थाटन है। तीर्थाटन मैं इसको कहता हूं कि मुझे लगता है कि तीर्थों के राजा के रूप में पांचाल रह सकता है। क्यों तीर्थाटन? बात को मैं थोड़ा डाइवर्ट इसलिए करना हूं क्योंकि वो आवश्यक है। स्वर्गद्वारी यानी कि गंगा स्नान करने के बाद कैलाश मानसरोवर की यात्रा शुरू हो। दूसरा, महाभारत के युद्ध की नायिका द्रौपदी का जन्म Farrukhabad काम्पिल्य का है। सांख्य दर्शन के जो प्रणेता हैं कंपिल मुनि, वो Farrukhabad से यानी कि कंपिल से शुरू होता है। आप शिव पुराण जब पढ़ते हैं तो शिव पुराण में पंचमुखी निरंकार रूप भगवान का देखते हैं, शिव जी का। उस रूप का चरितार्थ चित्रण सिर्फ आपको पांचाल में मिलेगा। वैसे मंदिर और एंशंट काल की जो शिवलिंग है और पंचमुखी, पंचमुखी चार मुख और दूसरा पांचवा ऊपर, वो आपको वहां मिलेगा। इसके अतिरिक्त भगवान बिमल नाथ, आप जानते हैं तेरहवें तीर्थंकर हुए हैं, उनका जन्म Farrukhabad का है। आप सोचकर देखिए, जब भगवान बुद्ध ज्ञान प्राप्त किए तो उनकी मौसी रहा करती थी मोहम्मदाबाद के एक इस पा, पास एक जगह है संकिसा, आप तीर्थ स्थलों में संकिसा को पाएंगे। संकिसा वो गए और संकिसा में उन्होंने पहला उपदेश दिया। वो स्थान विश्व पटल पर है, लेकिन हमारे यहां उस पर काम नहीं हुआ। वेदों में एक वेद की रचना Farrukhabad से हुई, जिसको हम बार बार पांचाल कहते हैं, या स्वर्गद्वारी कह लीजिए या अपराकाशी कह लीजिए। याज्ञवल्क्य की जन्मस्थली है और द्रोणाचार्य की जन्मस्थली भी है। महाभारत का युद्ध संसार का सबसे बड़ा युद्ध माना जाता है और उसमें कौरवों की तरफ तमाम सेनापति आप देखते रहे, मरते रहे। पांडवों का एक सेनापति था दृष्टद्युम्न, वो Farrukhabad जनपद का निवासी था, पांचाल का, मतलब द्रौपदी का भाई।
पांचाल नगर।
एक ही सेनापति रहा उनका। अंत में उसको भी धोखे से अश्वत्थामा ने मारा।
ऐसे Farrukhabad जनपद जहां मिलिट्री का एक बड़ा बेस हो और इतनी सारी खूबियां हो, फाहियान Farrukhabad से होकर गया, पांचाल से होकर गया, हेनसांग उसने Farrukhabad की चर्चा करी, एक ने कंपिल का रूट अपनाया था और एक ने संकिसा का रूट अपनाया था। वहां से ये काशी के लिए जाते हैं, एक प्रयाग के लिए जाता है, मतलब ये पांचाल देश होते हुए एक प्रयाग के लिए जाता है और एक दूसरे रास्ते पर जाता है। आप सोचो कि छठी शताब्दी सातवीं शताब्दी में Farrukhabad पांचाल की ग्लोरी लिखने वाले लोग, यहां तक Farrukhabad जनपद अपने आप में एक स्थान रहा जहां वेद की रचना की गई हो, जहां सांख्य दर्शन जहां से आया हो। आप सोचो जहां द्रौपदी का जन्म हुआ, महाभारत की नायिका जहां से जन्म लिया हो, जहां जिस स्थान पर आपने सेनापति दिया हो, उस जनपद को कैसे आप इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन दुर्भाग्य हमारा था कि आज़ादी के बाद तीर्थाटन हमने तय किए। हालांकि मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आज़ादी के बाद तीर्थाटन तय हुए, तीर्थाटन 2014 के बाद, जैसे आप माननीय प्रधानमंत्री जी को देखेंगे वो केदारनाथ जा रहे हैं, बद्रीनाथ जा रहे हैं, बाबा विश्वनाथ जा रहे हैं, माननीय योगी जी अयोध्या नगरी को विश्व लेवल पर तीर्थाटन बना रहे हैं, तीर्थस्थल बना रहे हैं, मथुरा को बना रहे हैं। इनके ध्यान में पांचाल लाएगा कौन? पांचाल के लोग लाएंगे ना। पांचाल में रहने वाले व्यक्ति, पांचाल से प्रतिनिधित्व करने वाले लोग लाएंगे। तो मुझे लगता है कि लोग सिस्टम को लाएंगे और सिस्टम सरकार को बताए, या लोग सीधा सरकार को बताएं। तो मुझे लगता है कि सिस्टम तो अपने आप, जैसे माननीय मोदी जी कहते हैं कि सिस्टम तो ऐसा है कि साहब ग्लास ऑफ वाटर है, सिस्टम को जिस तरह के ग्लास में डाल दो वो वैसा ढल जाता है। तो सिस्टम तो ढल गया। सिस्टम जब मैं कहता हूं तो मैं एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी की बात करता हूं, क्योंकि आफ्टर ऑल करना तो उन्होंने ही है। लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी को भी कौन कन्विंस करेगा, इस पर रिसर्चें कौन करेगा। मैं जब Farrukhabad में गया, और सौभाग्य मेरा इसलिए मुझे मिला क्योंकि कोरोना काल चल रहा था, तो कोरोना में सब भाई अपने अपने घर ही दिखाई देते हैं, तो लंबे समय के बाद हम अपने घर गए।
अच्छा।
और उसी समय पर राम मंदिर समर्पण निधि का अभियान तीर्थ ट्रस्ट ने छेड़ दिया और हमको सौभाग्य मिला कि हमको जिले का प्रतिनिधित्व करने को मिला। और हमने गांव-गांव, मोहल्ले-मोहल्ले घूमे, एक सौ सवा सौ सभाएं की होंगी और हर जगह। और जब गए तो लोगों को मालूम है कि भाई हमारा ये क्या है।
फिर कुछ ग्रंथ भी सामने आए। और आप सोचिए कि भारतवर्ष का सबसे पुराना ग्रंथ अगर कोई माना जाता है तो ऋग्वेद मानते हैं। ऋग्वेद के तैत्तिरीय ब्राह्मण को उठाकर देखिए, कंपिलवासिनी देवी की आराधना होती, गौरी की आराधना कंपिलवासिनी के रूप में होती है। आप वो मंत्र पढ़ेंगे, उसको आप वैदिक मंत्र भी है, पौराणिक मंत्र भी है, अम्बा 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 अम्बे अम्बालिका और कंपिलवासिनी देवी गौरी की आराधना होती है। कंपिलवासिनी का मतलब यानी कि कंपिल में वास करने वाली देवी, उसकी आराधना पूरा संसार करता है। लोगों ने जब वो मैंने पढ़ा तो समझ में आया कि भाई हम किस शहर के रहने वाले हैं, हम तो विश्व के सबसे धनी शहर के रहने वाले हैं। मेरा सौभाग्य है हम वहां पैदा हुए, और दुर्भाग्य यह है कि वहां लोगों का ध्यान नहीं गया।
दुबे जी, आपने एक बड़ी गौरवशाली इतिहास पांचाल देश का बताया, जिसे अब <clears throat> Farrukhabad के नाम से हम सब जानते हैं, और वो क्यों पड़ा वो तो मुगल काल का जो भी एक संक्रमण काल इस देश का रहा, भारतवर्ष का, वो हम सब जानते ही हैं। नाम बदला गया है मगर इतिहास नहीं बदला, इतिहास तो वही रहने वाला है। इसके, इसे लेकर के बहुत बड़ा वो तीर्थ स्थल बने, उसमें विकास की कई संभावनाएं हों तीर्थ क्षेत्र क्षेत्र के नाते से। मगर मैं इससे ज़रा आगे चलता हूँ, क्योंकि विकास जो है वो सिर्फ तीर्थ से नहीं होने वाला है। Farrukhabad में ऐतिहासिक रूप से अगर आप कहते हैं कि इतना समृद्ध था, तो मेरा ये मानना है कि ऐतिहासिक रूप से भी वहाँ व्यापार काफ़ी समृद्ध रहा होगा, वहाँ के लोग, वहाँ के धनी लोग कुछ ना कुछ ऐसे काम वहाँ करते होंगे। आज के Farrukhabad में स्वरूप बदला है, समय बदला है, पचास साल में कुछ हुआ कि नहीं हुआ, आज Farrukhabad में किस तरह की संभावनाएं देखते हैं? क्योंकि मैंने पहले भी पूछा था कि कहाँ Farrukhabad पिछड़ा लगता है और कितनी क्षमता है और संभावनाएं क्या है। मैं उसको आधारभूत ढांचे के क्षेत्र में देखूं तो आपने कहा नेशनल हाईवे का एक दर्जा दिया गया, लेकिन अब इसके बाद क्योंकि जब हाईवे गुजर जाता है तो फिर वहाँ परिवहन की बहुत सारी संभावनाएं आ जाती हैं, वहाँ व्यापार की बहुत संभावनाएं। Farrukhabad में ऐसा क्या देखते हैं, आपके पास कुछ विजन है Farrukhabad के विकास को लेकर?
देखिए, Farrukhabad जैसे मैंने कहा कि एंशिएंट नगरी है, टकसालें हुआ करती थी, पीतल की बहुत बड़ी इंडस्ट्री थी। अंग्रेज़ों ने भी अपनी टकसालें वहाँ चलाई हैं, इसीलिए उन्होंने वहाँ रेलवे ट्रैक डाला था। वो टकसालें अभी मैं सोचता हूँ कि पीतल का काम 20-30 वर्ष पहले तक होता था। जब मैं छोटा था तो पीतल का काम मैंने Farrukhabad में बहुत देखा। धीरे धीरे वो वहाँ से चला गया। उसका कारण मुझे लगता है ये रहा होगा कि ट्रांसपोर्टेशन की कमी। दूसरा, साड़ी का व्यापार मैं देखता था, फर्रुखाबादी साड़ी पूरे देश में मशहूर है, एक पूरी इंडस्ट्री थी, और देखते देखते वो इंडस्ट्री Farrukhabad से चली गई। मेरे देखते देखते, मैं बहुत पुरानी बात नहीं करता। आज Farrukhabad में दालमोट इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, पूरे देश को सप्लाई करती है। आप अक्सर दुकानों पर देखें फर्रुखाबाद की नमकीन, लेकिन साहब वो नमकीन अब एक्सपोर्ट होती थी कभी, Farrukhabad कभी बाहर से नमकीन नहीं लेता, अगल बगल के जिलों में भी जो आता है उसको मालूम है, लेकिन उसको मुझे लगता है ग्लोबलाइज करने की आवश्यकता थी। दूसरा एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, ये ये जो इंडस्ट्री डेवलप हुई दालमोट की, वो क्यों हुई? Farrukhabad में आलू उगता है और आप सोचिए देश का 11 प्रतिशत आलू Farrukhabad देता है।
ये ये बड़ा सुनने में बड़ा विचित्र है।
पूरे देश का 11 प्रतिशत आलू पर आ, एक जिला देता है।
ग्यारह प्रतिशत एक जिला सिर्फ पूरे देश का दे रहा है। अच्छा,
एक जिला मैं अब उसको कन्नौज अलग हो गया तो उसको भी मैं उसी में इंक्लूड करता हूं कि आज से 15-20 वर्ष पहले ये बहुत बड़ा जिला होता था, फिर बाद में कटा, लेकिन 11 प्रतिशत ये पूरा क्षेत्र मिलाकर आलू देता है देश का। और क्या नहीं वैरायटी होती। आजकल डायबिटिक डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, सब देश भर में आलू डायबिटीज़ करता है। Farrukhabad में चिप्सोना नाम का आलू होता है और वो शुगर फ्री है, सब हम जानते हैं वहाँ लोकल लोग, चिप्सोना उसका नाम है।
चिप्सोना,
क्यों नहीं भाई वो ग्लोबलाइज हो रहा है? उसकी इंडस्ट्री Farrukhabad में क्यों नहीं लगी? आप चिप्स दुनिया भर की कहीं से बना रहे हो, सेब बना रहे हो, वो उसकी भजिया बनाते हैं, Farrukhabad में क्यों नहीं है? अब Farrukhabad में इसलिए नहीं है क्योंकि
यानी आलू तो है लेकिन आलू के लिए प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ठीक।
प्रोसेसिंग इंडस्ट्री नहीं है।
हम्म।
अब ये चर्चा हमेशा से होती, हर इलेक्शन में होती है। हर इलेक्शन में जाएंगे तो राहुल गांधी तो आलू से सोना भी निकालते हैं, तो हर समय होती है। लेकिन साहब इसका प्रयास कौन करेगा? इंडस्ट्री लाएगा कौन? इन्वेस्टर्स कौन लाएगा? क्या इन्वेस्टर्स के लिए Farrukhabad में इन्वेस्टर समिति नहीं हो सकती? भाई गुजरात करता था, मनी मोदी जी ने वहां शुरू किया, नेशनल इन्वेस्टर समिति होती है, फिर UTTER PRADESH की होती है। क्या क्या जिले में ये नहीं हो सकता? भाई इन्वेस्टर ही तो लाना है, कोई अपराध नहीं है ना। हम देश भर में आलू इंडस्ट्री के लोग, साड़ी इंडस्ट्री के लोग, पीतल इंडस्ट्री के लोग, उनको हम कहेंगे मेरे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप आइए, हम आपको जो आलू आप मुंबई में चालीस रुपए खरीदते हैं वो हम आपको पांच रुपए में, दस रुपए में देने को तैयार हैं, आइए यहां लगाइए, हमें रोजगार भी मिलेगा। हमारे यहाँ आलू फेंकता है साहब, कभी कभी तो ऐसी फसल हो जाती कि नदी में फेंकना पड़ता है, सड़ाना पड़ता है। सड़े हुए आलू से नितिन गडकरी जी ने एक एक्सपेरिमेंट करवाया, ऐसा मैंने सुना, और उससे कुछ केमिकल बनाए। सब सड़ा हुआ आलू हमारे यहाँ पड़ा रहता है, बदबू और मारता है। क्या वो यहाँ उसकी प्रोसेसिंग इंडस्ट्री नहीं लग सकती? सड़े हुए आलू से केमिकल बने उस फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री।
और यदि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री आती है तो किसानों को भी दाम सही मिले और काम आम के आम गुठलियों के दाम वाली बात है फिर।
इसका मुझे लगता है कारण ये रहा होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर धीरे धीरे वहां खत्म होता गया। सलमान खुर्शीद रिप्रेजेंट करते थे पहले, आप सुनो, जाकिर हुसैन पश्तून थे। मैं जब पश्तूनों की बात करता हूं तो बंगश ब्रदर्स जो लुटेरे थे वो भी पश्तून थे। फिर जाकिर हुसैन पश्तून थे, Farrukhabad में आकर बस गए और देश के राष्ट्रपति की पोस्ट तक पहुंचे। लेकिन साहब उन्होंने, मुझे नहीं लगता एक पॉइंट भी काम किया होगा। फिर उनके आ, परिवार से खुर्शीद आलम खां सांसद हुए, उसके बाद वो राज्यपाल हुए। सलमान खुर्शीद आप रोज सोनिया माता की आरती करते उनको पाएंगे। इस्लामिक कैरेक्टर में तीन तलाक पर मुकदमे लड़ते हैं, वो इलाहाबाद हाई कोर्ट जाते हैं कि साहब हम ये अजान नहीं बंद होनी चाहिए, ये इस्लाम का पार्ट है, Farrukhabad को गुंजा दो, बिल्कुल घर घर में अजान लोगों के कान में गूंजे। वो ऐतिहासिक नगरी जो शिव की नगरी है उसमें अजान घर घरों में जानी चाहिए, इसके लिए वो इलाहाबाद हाई कोर्ट जाते हैं। लेकिन उन्होंने Farrukhabad के लिए क्या कोई विदेश मंत्री रहे, वो इतने इतने बड़े पदों पर रहे, उन्होंने कोई भी एक काम बताएंगे किया है, एक भी काम आपको नहीं मिलेगा। तो रिप्रेजेंटेशन ऐसा नहीं सामान्य लोगों ने Farrukhabad का किया। राम मनोहर लोहिया Farrukhabad से सांसद हुए, लेकिन साहब Farrukhabad में इंफ्रास्ट्रक्चर जो मोदी जी लगातार कहते हैं कि अगर आपको विकास के रास्ते पे जाना है तो सबसे पहले तो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर ही बनाना पड़ेगा। न्यू डालोगे तभी तो बिल्डिंग खड़ी करेंगे, न्यू नहीं बनाई तो बिल्डिंग कैसे खड़ी होगी। तो इंफ्रास्ट्रक्चर की धीरे धीरे सब डिस्ट्रॉय होता चला गया और कनेक्टिविटी खत्म होती चली गई। ये सरकार वाजपेयी जी की सरकार बैठी थी तो छोटी लाइन बड़ी लाइन में कन्वर्ट हुई। उसके बाद तक जो सरकार बैठती रही वो चूंकि प्रोजेक्ट उस समय सैंक्शन हो गया तो बाद में वो बनता रहा। आज Farrukhabad की कनेक्टिविटी पूरे देश से है, Delhi तक बड़ी लाइन आ रही है, इधर मुंबई तक जा रही है, आप कहीं भी जा सकते हैं, वो एक बड़ा रूट खुल गया है बड़ी लाइन होने की वजह से। रोड की समस्या Farrukhabad में रही। अब रोडों में अगर मैं बात कहूं कि माननीय योगी जी का जो सबसे बड़ा और महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट, चार एक्सप्रेसवे उन्होंने दिए हैं प्रदेश को, और सिर्फ साढ़े चार साल में, बहुत बड़ी बात होती है। आप देश में आ, स्टेटों में एक एक एक्सप्रेसवे भी बड़ा मुश्किल से मिलता है, चार एक्सप्रेसवे दिए, उसमें एक गंगा एक्सप्रेसवे है, और गंगा जी Farrukhabad से गुजरती हैं और एक्सप्रेसवे Farrukhabad से नहीं गुजरता है,
अच्छा, वो उसके बाहर से है।
वो बाहर से जाता है। कारण कोई भी रहा हो, लेकिन मुझे लगता है कि अगर प्रयास
और ऐसा कभी लगता नहीं कि Farrukhabad के लोगों ने कभी इसके बारे में आवाज़ उठाई हो, क्योंकि जब गंगा जी वहाँ से हैं और उनका मार्ग भी और नाम भी गंगा एक्सप्रेसवे है, तो वो तो लाजमी था कि वहाँ से जाता।
खूब उठाई, कुछ तो टच करती, कहीं नहीं पूरी हो सकती, कुछ तो टच करती। उसके लिए मुझे लगता है जो सिस्टम है ना, अब वो आ, सरकार तो प्रोजेक्ट सैंक्शन कर सकती है, भाई ये यहाँ से हमें मेरठ पहुँचना है। सिस्टम क्या कहेगा, साहब यहाँ बालू है इसलिए नहीं हो सकता, यहाँ साहब बस्ती है इसलिए नहीं हो सकती, यहाँ ये प्रॉब्लम है इसलिए नहीं हो सकती, वहाँ जेल होती है इसलिए नहीं हो सकती। सिस्टम को तो बिल्कुल फरा खुली जगह चाहिए जहाँ से वो उठे और सीधा उड़ता चला जाए, भले ही प्रोजेक्ट पाँच हज़ार करोड़ ज़्यादा का हो जाए। ये सिस्टम का स्वभाव है, सिस्टम को पेन नहीं लेना। पेन किसको लेना चाहिए? पेन लेने के लिए Farrukhabad के लोगों को, पांचाल के लोगों को लेना पड़ेगा। उनको एक प्लान बताना पड़ेगा कि नहीं साहब ये शाहजहांपुर की बजाय अगर यहां से गुजरे तो इसके ये लाभ और ये हानि है।
हम सरकार से बात करें, हम सिस्टम को कन्विंस करें, सिस्टम और सरकार हमको कन्विंस करे। नहीं हो सकता तो क्यों नहीं हो सकता, वो कन्विंस करें, हम जनता को बता सकें। जनता के अंदर कौतूहलनेस है कि साहब एक्सप्रेस वे Farrukhabad से नहीं गुजरती, कौन बताएगा? सरकार से, सिस्टम से जो जूझे वो बताने की स्थिति में आए। लेकिन मुझे लगता है कि अभी जो रिप्रेजेंटेशन वहाँ से होता है वो रिप्रेजेंटेशन उस पैमाने पर खरा नहीं उतरता जिस पर उतरना चाहिए, जो होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि अब Farrukhabad में नया मॉडल आ सकता है। क्यों आ सकता है? क्योंकि लखनऊ एक्सप्रेस, आगरा लखनऊ, Farrukhabad को छूते हुए कोने से निकलती है। जीटी रोड बन रही है, जमाने से उपेक्षित पड़ी थी, तो अब वो बन रही है, Farrukhabad के बाहर से निकल रही है। गंगा एक्सप्रेस Farrukhabad के बाहर से निकल रही है। Farrukhabad के अंदर जैसे मैंने आपसे कहा कि नेशनल हाईवे नंबर 92 रिकॉग्नाइज करवा लिया, ये बात सन 2001 में पार्लियामेंट में उठी थी। 2001 में पार्लियामेंट में ये बात उठी थी कि साहब ये लिपुलेख मार्ग, इसको नेशनल हाईवे क्यों नहीं बनाया जाता। लेकिन 2001 में बात उठी थी, वाजपेयी जी जब तक उस पर सोचते सरकार चली गई। 2004 से 2014 तक सरकार बदली रही, फिर से प्रयास शुरू हुए, हम सबको लगा कि नहीं होना चाहिए, तो फिर उसको नेशनल हाईवे डिक्लेयर किया गया। अब वो बीचों बीच से निकली, अब ये हो गया
तो मतलब कनेक्टिविटी की अब कोई समस्या नहीं रही, जैसे आप कह रहे हैं कि काफ़ी सारे एक्सप्रेसवे।
नहीं, अब बन रहा है, अब बन रहा है। एक्स, गंगा एक्सप्रेसवे नहीं आ पाया, ये दुर्भाग्य था हमारा, लेकिन वो हम मान के चलते हैं बाहर से। तो उन तीनों हाईवेज को, एक्स, लखनऊ एक्सप्रेस, जीटी रोड और गंगा एक्सप्रेस, इन तीनों को बीच से काटता हुआ एक नेशनल हाईवे हमको मिल गया। अब Farrukhabad में एक रिंग रोड और बननी है, और इनमें से रिंग रोड बन सकती है, बहुत बहुत उसमें काम नहीं करना। तो मुझे लगता है फिर Farrukhabad बीच में और चारों ओर से कनेक्टिविटी, बड़ी लाइन ब्रॉडबेज की कनेक्टिविटी, Delhi सीधा, इधर कासगंज मथुरा, उधर कानपुर और सीधी कनेक्टिविटी, और रोडों की ऐसी कनेक्टिविटी, तो बीच में अब इंडस्ट्री घर बना सकती है और Farrukhabad इसका लाभ बहुत बड़ा ले सकता है।
इंडस्ट्री के लिए जो कुछ काम की सबसे इम्पॉर्टेंट बुनियादी चीज़ें होती हैं, कानून व्यवस्था, और मुझे लगता है कि योगी जी सरकार ने उस पर काफ़ी काम किया ही है। लेबर एक समस्या हमेशा आती है, ट्रेड यूनियंस की कहीं कोई समस्या, उस तरह की चीज़ें, और फिर वहाँ से उनको जाने आने के लिए ट्रांसपोर्टेशन, वो हमने चर्चा की, उनको वहाँ से बाज़ार, छोटे बाज़ार, बड़े बाज़ार, बहुत कुछ इस तरह की चीज़ें। फिर बिजली एक बड़ी चीज़ है। इस इन सब चीज़ों को लेकर के Farrukhabad में क्या स्थिति है? क्या वो सब उनको वहाँ मिलेगा जो उनको फ्लरिश करने के लिए चाहिए?
देखिए, योगी जी की सरकार बैठने के बाद बिजली की तो पूरे प्रदेश में समस्या नहीं है, और Farrukhabad में तो 24 घंटे बिजली मिलती, 24 आवर्स। अगर वो ट्रिप कर भी जाए 10-5 मिनट के लिए, इससे ज़्यादा नहीं करती।
24 आवर्स बिजली वो देते हैं, इसलिए बिजली की कोई समस्या नहीं। दूसरा, इंडस्ट्रियल यूनिटें वहाँ हैं, कोल्ड स्टोरेज हैं उसके आलू के, और उनको तो बिजली मिलती है, कॉमर्शियल बिजली मिलती है। और कोल्ड स्टोरेज तो आप समझते हैं कि बाकी इंडस्ट्री बंद कर दीजिए, प्रोडक्शन नहीं हुआ, चलो चल जाएगा, लेकिन अगर वो बंद हो गया तो उसमें रखा हुआ माल सड़ जाएगा। इसलिए बिजली तो वहाँ 24 घंटे देते हैं, मेरे ख्याल, मेरे को लगता है कोल्ड स्टोरेज की वजह से देते हैं, और एक चेन है कोल्ड स्टोरेज की वहाँ पर। अब वहाँ जो समस्याएं हैं वो हैं शहर के अंदर गलियाँ छोटी होना, उसके लिए आपको मास्टर प्लान लाना पड़ेगा। शहर में जल भराव होना, उसके लिए सीवर लाइन की व्यवस्था करनी पड़ेगी। इतनी सारे यूनिट काम करते हैं। यूनिट से मतलब लोकसभा का पैसा होगा, फिर विधानसभा का, विधानसभाओं के पैसे होंगे, नगर महापालिका है उसका अलग फंड है, फिर जिला पंचायत है उसका अलग फंड है, फिर उसके बाद ब्लॉक्स हैं, खंड जिसको कहते हैं विकास खंड, उनके पास अलग फंड है, न्याय पंचायत के पास अलग और, और, और ग्राम पंचायत के पास अलग फंड है। अब इन फंडों को कैसे एक दिशा में लगाया जाए, इसके लिए प्लानर और प्लानिंग की आवश्यकता है, किसी ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता है जो सिस्टम को समझता हो और आवश्यकता को समझता हो। जैसे मैंने कहा कि माननीय मोदी जी ने ये सबसे बड़ी उपलब्धि उनकी मैं मानता हूं कि उन्होंने गति शक्ति की स्थापना की। गति शक्ति का मतलब ये कि गति कैसे मिले, है तो फंड सबके पास, लेकिन वो एक दिशा में कैसे लगे। अब Farrukhabad में जहां तक मैंने लोगों से बात की, उन्होंने कहा साहब इतना फंड कहां से आएगा जो यहां सीवर लाइन डाली जा सके। साहब हमारे पास अर्बन मिनिस्ट्री है, तो आप समझ सकते हैं कि अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री का काम ही यही है, लेकिन उसका प्लान कौन बनाएगा, फंड कैसे मैनेज होंगे, सरकार से कौन बात करेगा, मिनिस्ट्री से कौन बात करेगा, नगर महापालिका है तो उसमें ये हो सकता है, कौन बात करेगा, कोई बात करने को तैयार नहीं मुझे लगता। अच्छा, दूसरी बात यह है कि माननीय योगी जी से बात करने के लिए व्यक्ति को चारित्रिक रूप से बड़ा स्वच्छ होना पड़ता है, क्योंकि उनकी आभा मंडल ऐसी है कि आप सामने बैठेंगे तो खींच लेते हैं शक्ति, और लोगों की आवाज नहीं निकलती उनके आगे। तो आप कह तो रहे हैं ये ये ये, लेकिन उसका प्लान कौन बनाएगा? मैंने जैसे कहा सिस्टम कुछ नहीं अपने मन से करने वाला, आपको सहयोग सिस्टम के साथ करना पड़ेगा, सिस्टम से करवाना पड़ेगा। सिस्टम को समझने वाले लोग, पुलिस प्रशासन को समझने वाले लोग चाहिए एक जिले में, और इनके सबके बीच में गति शक्ति आप नेशनल लेवल पर लगा रहे हैं, लेकिन वो तब तक बहुत अच्छी सफल नहीं हो सकती जब तक आप सबसे छोटी यूनिट में उसका एक्सपेरिमेंट और पायलट प्रोजेक्ट ना चला लें। तो मुझे लगता है कि गति शक्ति बड़े प्रोजेक्ट के लिए तो ठीक है, लेकिन जिले में इन सबका कोऑर्डिनेशन कैसे होगा? मैं आपको बताऊं, जैसे स्वयं सहायता समूह खुल रहे हैं, मैं अभी कुछ दिन, दो चार दिन पहले था, तो हमारे गांव में स्वयं सहायता समूह खोलने के लिए कुछ महिलाएं थीं, हमारी उनसे बात हुई तो हमने उनसे कहा कि ठीक है, आप सहायता समूह खोल देंगे, ये कुछ काम करेंगे, इसका प्रोडक्शन कहाँ होगा, बिकेगा कहाँ? उन्होंने साहब हम तो खोलने आए। अब एक ग्राम में चार पाँच छः स्वयं सहायता समूह महिलाओं के खोल दिए, वो कुछ बनाएंगी, उसकी मार्केट कौन दिखाएगा, उसके लिए क्या व्यवस्था है, एक दूसरे के साथ संबंध कौन बनाएगा, एक ग्रुप कुछ बना रहा, दूसरा कुछ बना रहा, तीसरा कुछ बना रहा, उनके सबके बीच में कौन ऐसा होगा जो उन सबका कनेक्शन बना सके और स्मूथ वे में हमारा प्रोडक्शन यहाँ हो तो महिलाओं को शक्ति मिलेगी। भाई हमारा प्रोडक्शन होता है, मार्केट पकड़ जाता है, तुरंत चला जाता है मार्केट में, और मार्केट में जो है उससे बहुत सस्ता बन सकता है। मैं एक सहकार भारती नाम का संगठन जानता हूं, वो क्या करते हैं, साबुन बनवाते हैं घरों में, बाथरूम क्लीनर बनवाते हैं घरों में, छोटी छोटी चीजें। और साहब मार्केट से जो चीज आप सौ रुपए की खरीद रहे हैं वो दस रुपए में तैयार कर देते हैं, आठ रुपए में तैयार कर देते हैं। क्या हमारे गांव में विलेज को एक यूनिट बनाते हुए वो प्रोडक्ट चार स्वयं सहायता समूह आपस में बनाए और गांव में ही सेल कर लें, आपको बाहर से कुछ लाना ना पड़े और जो एक्स्ट्रा हो वो कहीं और जाए, जो हमारे यहां बिल्कुल नहीं बन सकता वो हम कहीं और से लाएं, जो हमारे यहां बन सकता है उसको क्यों ना एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कोई डिस्ट्रिक्ट छोटा नहीं होता, हिंदुस्तान को आप साढ़े छह सौ डिस्ट्रिक्ट्स में बांटते हैं, डिस्ट्रिक्ट एक बड़ी यूनिट होती है, कोई एक Farrukhabad नहीं है, ये पूरे देश की प्रॉब्लम है, हर डिस्ट्रिक्ट में ये समस्या है। भाई डिस्ट्रिक्ट को आप एक यूनिट बनाइए। अब Farrukhabad डिस्ट्रिक्ट या कोई भी डिस्ट्रिक्ट, उसमें सात आठ विकासखंड होते हैं, एक दो तीन नगर महापालिकाएं भी होती हैं या जिला पंचायत होती है। इनके बीच में कैसे कोऑर्डिनेशन हो? सांसद निधि भी उसी रोड पर लगाई जा रही है।
यानी आप जो कह रहे हैं कि एक सांसद की निधि है, एक विधायक की निधि है, या फिर यूं कहें कि केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, इधर प्रदेश सरकार की योजनाएं हैं, फिर जिला अपने स्तर पे या खंड अपने स्तर पे कुछ चलाता है, इनमें आपसी संयोजन हो, समन्वय हो, और वो कैसे एक ही दिशा में, एक ही दिशा में सभी प्रयास, पूरा बल उसी दिशा में लगे, आपकी जो बात मैं समझ पा रहा हूँ।
बिल्कुल। क्या है कि सांसद निधि का अपना रोल हो कि भाई सांसद निधि जो है वो दो विधानसभाओं के बीच की कनेक्टिविटी और उनके बीच का जो ट्रांजिशन पोर्शन है वहां पर खर्च होगी, क्योंकि विधानसभा क्या करेगी, विधायक अपना निधि लगाएगा और जैसे ही साइड में पहुंचने लगे कहेगा ये तो उनका है, तो उनके बीच में कैसे, तो वो सांसद है वो उनको दोनों कंफर्टेबल बनाएगा। फिर खंड का मामला है, एक विकास खंड दूसरे विकास खंड को कैसे करेगा, तो उनके दोनों के जो ट्रांजिशन पोर्शन है उसमें विधायक निधि लग सकती है और बाकी खंड का ब्लॉक प्रमुख रहता है, वो कर सकता है। और एक गांव आप ले लीजिए, कोई भी एक गांव, और उस गांव का एक मास्टर प्लान बनाइए। उस मास्टर प्लान में जो पांच तरह की निधियां, छह तरह की निधियां हैं, गांव की भी अपनी निधि है, आप छह से थोड़ा थोड़ा सहयोग लें तो वो गांव तैयार हो जाएगा। होता क्या है कि एक आया और उसको हमने कहा कि साहब हमारे गांव में सीवर लाइन पड़नी है या हमारे गांव में ये समस्या है, कहते भैया ये तो पाँच करोड़ का मामला है, हमारा तो फंड ही नहीं होता इतना, ये तो दो करोड़ का मामला है, हो नहीं तो पचास लाख भी नहीं दे सकते, इतना बड़ा डिस्ट्रिक्ट है हमारे पास। तो हम उनसे ये कह सकते हैं भैया आप हमारे गांव को कितना एलोकेट कर सकते हो, कहते तीन लाख कर सकते हैं, ठीक, आप थोड़ा नेगोशिएट करके पाँच तक कर देंगे। सांसद निधि आ गई। उसी एक ही प्रोजेक्ट में जैसे सरकार बनाती है ना रोडें, पचास किलोमीटर फिर पचास किलोमीटर फिर सौ किलोमीटर और अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करती है, तो क्या हम एक ही गांव में एक यूनिट में पांच लोगों के फंड को एक प्रोजेक्ट बनाकर थोड़ा थोड़ा डिस्ट्रीब्यूट करके नहीं बना सकते? भाई दो गली आप बना दीजिए, दो आप बना दीजिए, तीन आप बना दीजिए, इसका इतना सीवर आप डाल दीजिए, इतना सीवर आप डाल दीजिए, बाकी जो बचेगा मेंटेनेंस का काम वो ग्राम पंचायत कर लेगी। ठीक, गांव के अंदर विपणन केंद्र, राज्य सरकार ने, कल्याण सिंह जी की वो राजनाथ सिंह जी की सरकार थी, तो विपणन केंद्र बनाए थे पूरे UTTER PRADESH में। विपणन केंद्र कहते हैं जो मार्केटिंग सेंटर होते हैं ब्लॉक में। आप विश्वास करिए कि जो राजनाथ सिंह जी के बाद की सरकारें बैठी उन्होंने उसमें ऑफिस खोल लिए साहब। विपणन केंद्र इसलिए बने थे कि जो प्रोडक्ट ब्लॉक भर का बनेगा उसकी एक मार्केट एक दिन वहां पर लगेगी और सबको पता होगा कि साहब गांव का जो प्रोडक्ट बनता है वो वहां मिलेगा, बायर भी वहां पहुंचेगा, वहां चला जाएगा।
सेलर भी वहां और बायर भी वहां, वहीं के वहीं।
वो मंडी टाइप की बनाई थी, उसी को विपणन कहते हैं। मैं ब्लॉकों में गया तो मालूम पड़ा वह साहब ब्लॉक के वो जो वीडियो होता है उसने साहब अपना हॉल बना रखा है, वो वहां बैठक करता है, उसने अपनी मीटिंग कक्ष बना रखा है। आप बताइए कहां सेल करोगे, कौन सेल करेगा, कैसे सेल होगा, कहां कौन सा ऐसा सेंटर है जहां पर आप सबको मिला सकें? और जब सबको मिलाएंगे नहीं तो फिर आप बता दीजिए ये मॉडल कैसे खड़ा होगा। मॉडल जब आप अकेले अकेले चलेंगे कि विधायक जी अपने हिसाब से चलेंगे, सांसद जी अपने हिसाब से चलेंगे, ब्लॉक प्रमुख अपने हिसाब से चलेगा, ग्राम पंचायत, न्याय पंचायत, जिला पंचायत, सब अपने अपने हिसाब से चलेंगे, जिसको जो अच्छा लगता है वो कराता है।
आप जो कह रहे हैं वो मुझे लगता है कि वो सिर्फ Farrukhabad नहीं या तो UTTER PRADESH नहीं, पूरे देश के तमाम ज़िलों में ये इंटीग्रेशन इसको कह सकते हैं, मुझे लगता है कोऑर्डिनेशन, आपस में मिलकर चलना और एक काम अगर कोई है तो उसको बांट कर करना, तो लगभग सब ज़िलों में ये समस्या। आपका जो विजन दुबे जी मुझे समझ में आया, उसके अनुसार यदि थोड़ा सा ये जो समन्वय का काम है ये इम्प्लीमेंट हो जाए तो देश के सभी ज़िलों में मतलब विकास तो रफ्तार पकड़ सकता है, ऐसा लग रहा है।
बिल्कुल गति शक्ति बनाए ही इसलिए गया है। हमारे यहाँ की समस्या ये है कि ऊपर मोदी जी बैठे हैं, वहां योगी जी बैठे हैं, वो तो योजना चलाते हैं वहां से, वो अपने स्तर पर जो केंद्र सरकार करती है वो अपना कर रही, राज्य सरकार के स्तर पर जो कर रही, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के स्तर पर है वो एब्सेंट है। गति शक्ति फॉर ए डिस्ट्रिक्ट भी होना चाहिए, गति शक्ति फॉर ए विलेज भी होना चाहिए। भाई गांव में भी रोड भी बनती है, नाली भी बनते हैं, सीवर भी पड़ता है, आ, उसके आ, ड्रेनेज भी बनता है, वायर भी इलेक्ट्रिसिटी के आते हैं, पानी के पाइपलाइन मोदी जी डलवा रहे हैं पूरे देश में, पीने वाला पानी टोटी का, वो पानी पड़ रहा है। मैं गया हमारे गांव में, बरसात का समय था, तो साहब वो आए फटाफट खोद कर एक पाइप डालकर चले गए। रोड अच्छी खासी बनी हुई थी, वो खोद कर चले गए और उसने ऐसी मिट्टी भर दी। पानी बरसा तो वहां निकलने का रास्ता नहीं बचा, मेरी गाड़ी भी फंस गई उसमें, पैर फंस गया। अब जिसने ये रोड खोदी है क्या उसकी जिम्मेवारी नहीं है कि वो उसको बनाए?
हम्म
अब दूसरा कौन बनाएगा? जो बनाएगा वो साहब बीस साल बाद बनाएगा, पांच साल बाद बनाएगा, चार साल बाद बनाएगा और कहेगा साहब वो खोद गए मैं क्यों बनाऊं?
हम्म
जिसके पास मेंटेनेंस भी है,
और कभी कभी तो ऐसा होता है कि नई सड़क अभी चार महीने पहले बनी थी, फिर दोबारा से खोद देंगे काम के लिए।
आएगा खोद कर चला जाएगा। तो क्या भैया इनमें सब में एक मास्टर प्लान बीस साल का नहीं बन सकता गांव का या मोहल्ले का? और ये कहें बीस साल की आवश्यकताएं आज कैलकुलेट करेंगे हम, जिला स्तर पर, नीचे गांव से शुरू करिए साहब, आप मोहल्ले से शुरू करिए और उसको ले जाते हुए पूरे डिस्ट्रिक्ट में आपको मशक्कत करने में साल भर लग सकता है, लेकिन बीस साल की रिक्वायरमेंट बताइए और अब फंड की व्यवस्था करिए।
और ये जिला स्तर पे काम हो सकता है बहुत आराम से। और कमी यह है कि उस बात को कहने वाला कोई नहीं है अभी।
उसका मॉडल कौन तैयार करे? सब तो अपने अपने, मैं इनसे बात नहीं करूंगा, वो उनसे बात नहीं करेंगे, वो उनसे बात नहीं करेंगे, और साहब मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता। अब मैं आपको बताऊं एक बड़ी अच्छी घटना, अच्छी क्या, Farrukhabad में लोगों ने कहा कि साहब बाबा जी, हम हमारे यहाँ माननीय योगी जी को बाबा जी कहते हैं, हाँ, उनने कहा बाबा जी तो साहब किसी की चलती नहीं है।
बाबा महंत होने के नाते से।
अब कोई हमारे यहाँ प्रतिनिधियों से कहता है, जो लोग नेतृत्व करते हैं उनसे कहता है कि साहब ये काम नहीं हो रहा, या पुलिस हमें परेशान कर रही है साहब, या फला जगह हमसे रिश्वत पड़ रही है, ऐसी कोई कहते हैं। आप देखिए उनका ही काम है, बाबा जी तो देखने आएंगे नहीं वहाँ, ठीक। बाबा जी के पास कंप्लेंट चली जाती है, दूसरे दिन एक्शन हो जाता है, अधिकारी नाप नाप दिया जाता है, लेकिन बाबा जी के पास तक कौन ले जाए। और दूसरी बात यह है कि नीचे आपने जवाब देना यह शुरू कर दिया, साहब बाबा जी के आगे किसी की चलती नहीं, उन्होंने प्रशासन को फ्री हैंड दे रखा है। प्रशासन को फ्री हैंड तो राज्य सरकार देगी ही, देना उसका काम है, लेकिन उस प्रशासन से हम कैसे कॉम्पिटेबल हों, इतनी योग्यता हमें चाहिए। वो जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आया है उससे ज्यादा यदि मैं नहीं जानता तो मैं उससे काम नहीं करवा पाऊंगा। हमारे न्यायालय में कुछ कहा जाता है, हंसी की भाषा में हम कहते हैं न्यायालय में, कहते हैं साहब कुछ लोग चिल्लाकर कुछ फैक्ट पर काम करते हैं, जजमेंट ले आते हैं, कुछ कानून पर ले आते हैं, कुछ चिल्ला कर ले आते हैं, हो हो करा साहब देख लीजिए, और फिर जब कुछ नहीं आता तो कहेंगे माय लॉर्ड आप ही सबसे बड़े हैं, आप देख लीजिए, गरीब आदमी है, कानून नहीं बताया, फैक्ट नहीं बताया, कुछ नहीं किया, साहब गरीब आदमी है देख लो। तो आप अगर जज से ज़्यादा नहीं जानते होंगे या उसके बराबर नहीं जानते होंगे तो आप जस्टिफाई कैसे करेंगे अपनी बात को? तो जिस एडमिनिस्ट्रेशन को आप चलाने वाले हैं, जिसका नेतृत्व तो आप जनता का करने वाले हैं, एक दो तीन लाख लोगों का, उन दो तीन लाख या बीस लाख लोगों का नेतृत्व करने के लिए जो अधिकारी बीस ठो आए हैं, उन बीस को कौन बताएगा कि ये करना या नहीं करना? छोटी सी घटना एक आई, मुझे अभी कुछ दिन पहले ही किसी ने कहा कि साहब एक घटना हो गई, किसी बच्चे को गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया मुसलमानों ने और उसको बंद रखा और बाद में उसको कन्वर्ट कर दिया, उसका खतना कर दिया। वो किसी तरह भाग भूग कर आ गया। उसकी माँ को पता लगा, बच्चा ढूंढ ही रहे थे वो सब, तो माँ ने एफआईआर करवाने के लिए कहा। प्रशासन कहते हैं पहले करने को तैयार नहीं हुआ, फिर लोगों ने दबाव बनाया कि भाई लिखो। बाद में हमसे कहा कि हमने लिख तो गई एफआईआर, बोले जो लिखवाया था वो लिखा ही नहीं उसने, अधिकारी ने। जबकि एफआईआर का नियम यह है कि शब्दशः कॉमा इन्वर्टेड कॉमा सहित वो वैसी ही लिखेगा जैसी मैं बोल रहा हूं। वो उसकी समझ में आए ना आए उसका लेना देना नहीं, क्योंकि वो एक डॉक्यूमेंट है जो कोर्ट पढ़ेगा। अब साहब हमारा कोई व्यक्ति तो जाएगा कहेगा कि ये जो हमने तहरीर दी है, एप्लीकेशन दी, इसी एप्लीकेशन को एफआईआर में लिखिए, इसमें आप क्यों चेंज करते हैं? वो अपनी सुविधा के अनुसार चेंज कर रहे हैं। ठीक, प्रशासन से, सरकार से आदेश है कि एफआईआर लिखिए।
काम कम करना पड़ेगा।
ये योगी जी की सरकार एक पहली सरकार है जो कहती है कि अगर कोई डॉक्यूमेंट आता है उस पर एफआईआर लिख के ही काम करिए। नहीं तो जनरली क्या होता है, सरकारें कहती है एफआईआर नहीं लिखनी, क्राइम रेट नहीं बढ़ाना अपने यहाँ, क्योंकि क्राइम रेट आंकड़ों से होता है और नंबर बढ़ जाएंगे।
हाँ, वो थाने थाने के नंबर बढ़ जाएंगे, एफआईआर के नंबर बढ़, ज़्यादा अपराध होंगे।
योगी सरकार एक ऐसी सरकार है जो कहती है कि नहीं लिखिए, हमें अपराधियों पर एक्शन लेना है, एक भी अपराधी नहीं छोड़ना, जब तक वो ऑन रिकॉर्ड नहीं आएगा हम एक्शन कैसे लेंगे, लिखिए हम एक्शन लेंगे। तो जब सरकार कह रही है तो लिखवाएगा कौन? कोई तो नेतृत्व, आम जनता है उसको नहीं मालूम ना, तो जो नेतृत्व करने वाला है उसको मालूम होना चाहिए कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कैसे काम करेगा, कहां फंस रही है बात, वो क्यों मना कर रहा है, ये एसएसपी क्यों मना कर रहा है, पुलिस वाला क्यों मना कर रहा है। एक एक लेखपाल जो जमीन की पैमाइश करता है उससे लोग परेशान हैं कि साहब लेखपाल पैमाइश नहीं कर रहा, हमने पैमाइश डाल रखी है, हम कैसे बांटने उसको बाइंड करेंगे। सिटीजन चार्टर है हमारे पास, हम एप्लीकेशन दे आते हैं वो रिसीव नहीं करता, तो मुख्यमंत्री का पोर्टल है सीएम पोर्टल, हम क्या उसके थ्रू डाल सकते हैं? ये कौन बताएगा?
हम्म, जनता में सूचनाओं का यानी तंत्र पूरा है पर लोगों को पता नहीं है, वो बताने वाला भी कोई चाहिए।
ये तो वो बताएगा जिसको भाई कोई तो हो। जनता अगर सब कुछ जानती होती तो आपको प्रतिनिधित्व क्यों चुनती? वो खुद ही नहीं कर लेगी। और फिर आपको क्यों माने? आपको, हमको या मेरे को आपने काम दिया, दायित्व दिया, जम्मू कश्मीर का ही दायित्व दिया, तो फिर मेरी जिम्मेवारी है ना उस पर काम करें। नहीं तो मैं दायित्व से मना कर दूंगा कि भाई साहब हमारे बस का नहीं है। कितने लोग मना कर देते हैं, और मेरे बस का जो नहीं होता मैं मना कर देता हूं, भाई साहब मेरे बस का नहीं है, ये तो हमें टीम दीजिए जिससे मैं कोऑर्डिनेट कर सकूं, नहीं ये मुझे नहीं लगता कि मुझे मैं कर पाऊंगा, मना कर दीजिए। जबरदस्ती क्या है साहब, दायित्व तो हो, बैनर होल्डिंग तो लगे हों, लेकिन मुझे काम नहीं आता, तो फिर आप किस लिए हैं?
ये स्थिति है आज की राजनीति की व्यवस्था में देखें।
राजनीति चलने लगा वंश से साहब, परिवार से कि साहब हमारे तो दादा चालीस साल से थे, सोनिया गांधी राहुल गांधी रो रहे हैं। किस बात पर रो रहे हैं कि साहब वो इंदिरा जी की शहादत देखिए, राजीव जी की शहादत देखिए। भाई उनकी शहादत को कोई डिनाई नहीं करता, लेकिन आज डेवलपमेंट भी तो होना है। मेरी उस शहादत को कितने दिन तक आप उसके पीछे खड़े होकर बात करते रहेंगे? आप परिवार को लेकर कब तक चलते रहेंगे? कभी तो परिवार का अंत होगा। मैं Farrukhabad में यानी कि पांचाल में कभी राज्य था ना द्रुपदों का, खत्म हुआ, कहाँ है आज वो? Farrukhabad के अरुणी राजा हुआ करते थे, ब्रह्मदत्त एक राजा हुआ करते थे। मैं एंशंट पंचाल की बात कर रहा हूं। द्रुपद एक राजा हुआ करते थे, वो परिवार कहाँ है? अगर वो परिवार खत्म ना हुए होते और परिवार वैसे ही चलते रहेंगे सलमान खुर्शीद टाइप कि साहब वो जाकिर हुसैन के वंशज हैं इसलिए वो सलमान खुर्शीद के वंशज हैं, वो खुर्शीद आलम के वंशज हैं या फला के वंशज हैं, टिमाके के मुलायम सिंह के बेटे हैं, और साहब हमारा तो उनसे पर्सनल अटैचमेंट है, तो पर्सनल अटैचमेंट आपका होगा, लेकिन आप क्यों बलि चढ़ा रहे हो जिले की? क्यों डेवलपमेंट अपनी आगे आने वाली पीढ़ियों को झोंक रहे हो उसमें मिट्टी में? ये तो सोचना पड़ेगा ना किसी न किसी को।
दुबे जी, बहुत मुझे लगता है आपने जो भी अभी तक बातें कही हैं और जो कॉन्सेप्ट आपने एडमिनिस्ट्रेशन का, प्रशासन का, यानी सरकारों में काम कैसे होना चाहिए, ज़िला स्तर पर कैसे कोऑर्डिनेशन होकर के ऊपर से नीचे तक एक तंत्र को आपस में समन्वय, एक इंटीग्रेशन के साथ काम करना होगा, ये कॉन्सेप्ट दुबे जी मुझे लगता है कि आ, मुझे शुभकामना इस बात के लिए देनी चाहिए कि अगर ये कॉन्सेप्ट हम देश के तमाम ज़िलों में जहाँ कहीं खामियाँ हैं लागू करें, मुझे लगता है कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। और जैसा आप गति शक्ति की बात भी कर रहे हैं, उसकी जो संकल्पना है वो मुझे लगता है कि देश भर में साकार होते दिख सकती है। आपका अगर ये कॉन्सेप्ट लागू हो जाए, ऐसा मैं मानता भी हूँ और मेरा विश्वास है कि कहीं अवसर मिलेगा तो आप शायद इससे पीछे नहीं हटेंगे, इस पर सबसे पहले काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप कुमार दुबे जी आपका इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
जी धन्यवाद।